हेलो माई डियर्स स्वागत है आपका आपकी चैनल बाइलोज इफेक्ट में मैं प्रत्मुजा जुड़ा हूँ आपके साथ एक नई वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ जिसके बारे में पढ़ना हमाले बहुत जादा जरूरी है आज इस वीडियो में एक नई डिसीज ल डेंगु बट यह भी सही है बट इसके प्रीफेक्ट प्रमस सीचन कह सकते है प्रिफेक्ट नेम इसका है डेंगी दी अ यू ए that is perfect pronunciation of dengue so my dear आज इस वीडियो में आपको मैं सब कुछ बताऊंगा dengue के related like इसका treatment ये कैसे फैलता है symptoms हना क्यों होता है so सब कुछ आपको इस वीडियो में clarify करूंगा but most important the part is treatment आपको treatment मैं बताऊंगा so please आप मेरी वीडियो में जुडे रहें ताकि आप अच्छे से सारी चीज़ों को clarify कर सकें ठीक है so अगर आप dengue से जूज रहे है अगर आप dengue या dengue इससे जूज रहे है so आप इस वीडियो को देखें treatment को सुने treatment मैं बहुत ही अच्छा लेकर आया हूं इसका हाई देखो vaccine इसकी नहीं होती मैं आपको बताँ इसकी कोई vaccine नहीं होती नो vaccine ठीक है stages जो होती है उन्हें ही संभाल लेते हैं so that ऐढ़ को अब आप करोना में क्या होता था जैसे कि उसकी पहले वैक्सिन नहीं आई थी जब वैक्सिन नहीं आ रहे थी तो हम क्या निकलने हां आप जो इसको हम क्या कर सकती है इसका ट्रीटमेंट अच्छा कर सकती है तो सबसे पहले एगर मैं थोड़ा सा नंच के बारे मैं आपको एकस्प्लेंग करवाऊं तो सबसे पहले अगर मैं आपको देंगु के बारे में बताऊं तो यह कैसे फैलता है तो देंगी is a perfect pronunciation then next यह क्या है एक वाइरल डिसीज है Viral disease है माईडियर ठीक है viral disease तो है सो यह viral disease है कैसे च्छेक से फैलती है Mos Quto से फैलती है Mosquito से फैलती है माईडियर और Mosquito से अगर यह फैल रही है So Mosquito का नेम क्या होगा अगर Mosquito से फैल रही है Mosquito का नेम है A-D-E-S इसको हम कह सकते है Addies Addies ठीक है that is a perfect pronunciation यह क्या होती है यह क्या हותा यह मॉस्क entendeu अ भर snow होता है हना न हमने पिछली विडियो में देखा यो जो भी मतलब कि बिमार्य आ मॉस्केडों से फैल एंजाना उससे फैल रहाता था सो यह फीमेल ही लगबख यह जो वाइरल डिसीज है यह फिलाती है सो सबसे पहले में हमने ने कहा कि डेंगू है वाइरल डिसीज है मोस्क्यूटो फिलाती है देट इट्स एडीज ओके सो नेक्स्ट अगर मैं आपको बताऊं यह एडीज फिलाती है सो ये क्या है ये एक कैरियर है ये कैरियर का काम करती है ये कैरियर का भी काम करती है कैरियर का काम कैसे मैं कह सकता हूँ कैरियर का काम कैसे कह सकता हूँ लाइक ये क्या करता है कि जैसे किसी की भी बोडी में अगर डेंगी है हना अगर किसी को भी डेंग कोज हो गया वहना, तो क्या होगा कि उसकी बोडी से, ये किसी और की बोडी में ट्रांसफर कर सकता है, लाइक अगर फर्स्ट पर्सन है कोई, उसे क्या है, डेंगी है, तो क्या हो रहा है, उसे ये डेंगी है, तो क्या होगा, कि जो मौस्क्यूटो है, मौस्क्यूटो है, मौस्क्यूटो person होगा second person उसको कर देगा अना सो यह क्या कर रहा है एक तरफ से carrier का काम कर रहा है एक तरफ से क्या कर रहा है my dear एक तरह से carrier का काम कर रहा है carrier ठीक है यह एक से दूसरे में transfer कर रहा है transfer कर रहा है हम simply भी कह सकते हैं कि यह क्या कर रहा है transfer करवा रहा है ठीक है तो यह एक तरह को जो यह डेंगी है बहुत खतरनाक भी है ना तो इसके अगर मैं symptoms की बात करूं symptoms भी most important है हना क्योंकि देखो हम कैसे कह सकते हैं किसी को डेंगू है आपको कैसे शक्त पढ़ेगा कि तो सबसे पहले इसको मैं symptoms को पढ़ाने के पहले in combustion period बताऊं देखो in combustion period मैंने पहले भी वीडियो में बताया कि यह अलग लग होता है हर किसी व्यक्ति का हना किसी का immune system कह सकते कि बोजला वीक है किसी में blood कम है सो उसकी वज़ाए से in combustion period भी वेरी करता है हाना सो in combustion period की मैं बात करूं in combustion period यह हर इक व्यक्ति में या person में वेरी करता है like इसी में होगा three to five days हाना किसी में होगा eight to ten days हाना इतना होता है लग भग ठीक है इसमें क्या होता है कि अगर हमें अगर जो mosquito है हमें बाइट करता है तो बाइट करने के लग भग आठ से या नो दिन तक हम नो दिन ले लेते हैं आठ से नो दिन तक वो हमारे body में symptoms आने लग जाते हैं ठीक है यह है हमारा कि इतने दिन हमें कुछ नहीं होता बट लगा लो वो जोन से दिन हमें वो बिमारी के लक्षन आने लग जाएं तो समझ लो कि हमें उतने भी कुछ दिन हो गए हैं और जब लक्षन आने शुरू हो जाएं लाइक हमारे स्टार्टिंग है in combustion पीरिड इंकमशन पीरिड इंकमशन पीरिड यह बाइट किया है जब बट जब लक्षन आने लग जाएं वह इंकमशन पीरिड हट जाता है लाइक फिर उसके बाद बिमारी हमें पता लगने लग जाती हम उसकी उसका ट्रीटमेंट करवाने जब शुरू करते हैं ना कि हमें आज भी हमें पता लग गया कि हमें बुखार हो रहा है वॉम्टिंज आने लग रही है ना आ जब हमारे सिम्टम आने लग खाओं शिम्टम से पहले कंपरिशन पीरड आपको बताना बोहत जरुरी घंच अगर में बात करूं शीम्टम्स की पिल्म सिंप्टम्स की तो इसम्टम्स में के बोड़ी टोपां। इसमें ऐस के आस-पास पेड होगा अगर आपको बताऊं कि जो हमारी आइस संप skin for example अगर मैं आपको बताओं like यह eyes है हना okay so यह eyes अगर हमारी ऐसी है तो eyes के आस पास वाला जो भी area होगा उसमें pain होने लग जाएगा like इस area में pain हो रहा है दोनों तरफ pain होने लग जाएगा ठीक है यह भी क्या हो है एक pain यह हो गया हना यह भी हमारा डेंगी में ही आता है और next pain अगर मैं बात करूं joint pain होता है ठीक है यह एक pain हो गया ठीक है next अगर मैं बात करूं joint pain होता है joint pain क्यों होता है joint pain में क्या होता है कि इसको जाना thrombocytopenia ठीक है thrombocytopenia ये term है तो इसमें क्या होता है इसमें जो हमारी bones होते है हमारी joints होते है उसमें क्या होता है कि pain होना शुरू हो जाता है कैसे कैसे ये जाना जुरूरी है तो like मैं अगर आपको एक bone बनाने की कोशिश करूं like just for your समझाने के लिए परफेक्ट तो देखो नहीं बन सकती जैसे कि यह हमारी क्या है एक बॉन है और बॉन के नजदीक बॉन के नजदीक बीच में हमारे कुछ cells होते है bones के बीच हमारे cells होते है so वो cells क्या करते है हमें safety provide करते है अगर मैं आपको show करवाऊ कि यह हमारी एक bone है और इसके बीच में cells है simple simple ठीक है so यह cells है ठीक है यह cells है जिसे हम कहते है stromal cell stromal cell क्या करते है कि यह form करते है यह बनाते है rbc wbc and platylates platylates ठीक है so मैंने आप आपने सुना भी होगा कि जो dengue होता है dengue में क्या होता है कि हमारे platylates कम होने लग जाती है तो क्या होता है कि जो bones होती है हमारे joint pain होता है हमारी bones होती है bones में क्या होगा कि platylates platylates का जो बनना होगा form होना होगा कम हो जाएगा platylates कम form होने लग जाएगे platylates कम form होने लग जाएगे so that's why platylates का जो number होगा decrease हो जाएगा so bones में अगर कह सकते हैं कि इसका number decrease हो गया so bones pain भी शुरू होने लग जाएगा ठीक है कहीं न कहीं ये कारण बन सकता है इस चीज का ठीक है so इसके इलावा गर मैं next इसे आगे लेकर चलूँ इस चीज को इस term को आगे लेकर चलूँ so next अगर मैं आगे लेकर चलूँ आपको कि जो platylates होती है हमारे अंदर body में platylates है so ये कम हो गया platylates number कम हो जाता है platylates decrease हो जाती है dengue में ठीक है decrease हो जाते है decrease हो जाते है so decrease होने की वज़े से हमें बहुत सी चीजें कहते हैं कि ये खाओ वो खाओ सबसे जाला तो हमें liquid ही कहा जाता है पीने को अब most important term most important part शुरू हो रहा है that its treatment but treatment से पहले में आपको सारे symptoms clear करवा दूँ स्टमक में हमने यह देखा कि पें जॉइंट पें उसके इलावा headache उने लग जाता है headache stomach स्टमक पें इसके इलावा headache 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 के इलावा हमने देखा joint pain भी देख लिया joint pain joint pain के इलावा next अगर मैं बात करूं vomiting देखो अगर stomach pain होगा stomach pain होगा stomach pain होगा so vomiting भी आएंगी stomach pain होगा तो vomit vomit भी आएगी so that is the main कारण कह सकते हैं किसका हमारे देंगी का यह symptoms है कि क्या है सारी symptoms है my dear symptoms इसके लावा हमने देखा eyes के नजदीक क्या होने लग जाता है eyes के नजदीक हमारे जो pain होना शुरू हो जाता है so एक चीज़ और है वह मैं आपको end में करवाऊंगा वह symptom भी करवाऊंगा पर end में बट सबसे पहले मैं आपको treatment बता दू कि बहुत से लोग यहां पर बैठे हैं कि जो treatment के लिए उत्साहित हो रही है उन्हें treatment को जानना है कि हम क्या करें कि अगर हमें डेंगी हो गया तो हम कौन सी चीज़ लें क्या खाएं क्या ना खाएं हाना सो उनके लिए बहुत ज़्यादा जुरूरी है यह वीडियो प्लीज देखना सो सबसे पहले अगर मैं बात करूं अगर treatment में मैं बात करता हूं तो treatment में सबसे पहले आता है हमारा food हाना कोई भी चीज हो भाई हमें क्या खाना है क्या खाना है बहुत से patient आते हैं वो कहते हैं बट हमें कौन सी चीज खानी है और नहीं खानी है वो तरम अलग है तो मैं आपको इस वीडियो में treatment में वो चीज बताऊंगा कि आपने कौन सी चीज खानी है आपने बहुत सुना होगा देंगी है मच्छों से दूर रहो पानी मत खड़ा रहने दो treatment में लगबग सही सभी यह बजा देते हैं कि पानी मत खड़ा रहने दो और पानी जहां पर खड़ा होगा देंगी के मच्छ आएंगे कपड़े पूरे पैनो औरो मास लगाओ यह करो वो करो करना तो भाई यह भी है बट खाना क्या खाना है क्या कुछ खाना है कौन सी चीज लेनी है मैं आपको व हमारे लिए जरूरी है ही फूर हमारे लिए जरूरी है फूर में क्या क्या खाना है क्या क्या खाना है फूर हमारी सबसे पहले क्या करता है रिकावरी करता है हना यह मैं चीज जो भी चीजे बता रहे हैं साइंटिफिक नहीं है हना इसके कोई ऐसे साइंटिफिक कोई कुछ होएगी हैना हमारी body अच्छी होगी तो कुछ तो है ना उसमें वोंगे उसमें हैं वो कौण कौन सी चीज है जो हमें खानी चाहिए ठीक है तो इस से क्या होता है कि बच्चे जो भी जिन्हें भी यह बीमारी होते है वो जल्दी ठीक होते है, सबसे पहले मैं अगर मैं लेकर चलू, इसमें सबसे पहले बताया गया है कि पपाया, पपाया लीफ, पपाया लीफ कहा है, like 2 से 3 पते, 2 से 3 लीफ, लीफ है, ठीक है, उसको या तो तो आप ऐसे भी खा सकते हैं, हाना, आप ऐसे भी खा ले, उसको simply अगर आप ऐसे खाले तो ठीक नहीं तो किसी जूस में डाल कर कैसे भी आप उसे ले सकती हैं पाइया लीफ हो गया उसके रावा नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ सिंपली पाइया लीफ के रावा और क्या कर सकते हैं आप आपने देख जबसे पहले पानी तो ज़्यादा से ज़्यादा पी नहीं है क्योंकि इसमें प्लैटिलेट्स कम होते है अगर आप चेकब भी कराए तो प्लैटिलेट्स का नंबर कम होता है प्लैटिलेट्स को बढ़ाने के लिए हमें जादा से जादा liquid fluid पीना जरूरी है अना so papaya है papaya leaf के साथ juice पीलो papaya leaf में juice जाल के पीलो so ऐसे ठीक है और इसके इलावा अगर मैं next अगर मैं बात करूं ये कितनी बार ले ना ये per day two times दो बार ले लो भाई ठीक है per day per day ठीक है तो इसके इलावा अगर मैं आपको हाँ एक चीज और भी बताओं ये जो डेंगी है ये लगबग हमारा दो weeks में ठीक हो जाता है जाद दिकत वाली बात नहीं होती बट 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 अगर हम इसका अच्छे से treatment में नहीं करवाती है ये हमारा next to next stages में चला गया so that's why ये हमें भाई death तक भी cause कर सकता है वो क्यू cause करता है वो भी मैं आपको आगे बताओंगा बट तब तक आप जुड़े रहें ठीक है आपको treatment बता दूँ ठीक है ये क्या है पर डे ये दो बार पी सकते हैं उसके इलाव जूस हो गया अगर next अगर में बात करूं गोट मिल्क पी सकते हैं गोट मिल्क मींज बक्री का दूद हाना इससे क्या होता है हमारा प्लैटिलेट्स का नंबर बढ़ जाता है हना so ये भी बहुत जादा जरूरी है हमारे लिए next अगर मैं बात करूं हमारा एक और चीज जो ह में जरूरी है हमारे लिए green vegetables तो भाई हमारे लिए जरूरी है ही है ठीक है so इसके इलावा lot of fluids हाना like narial पानी पी सकते हैं narial coconut कह सकता हूँ मैं ऐसे narial की वज़े से coconut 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 water हाना इसके इलावा juices हो गए लसी हो गया और पानी तो भाई आपने पीना ही पीना है ठीक है ये चीज आप क्या कर सकती है अपना इस डेंगी की disease में कर सकती है ठीक है यह करे क्या करेगा सिर्फ और सिर्फ हमारे यह क्या करेगा लेवल ओफ लेवल ओफ फ्लैटी लेट्स को इंक्रीज करेगा लेवल ओफ प्लैटी लेट्स को इंक्रीज करेगा और लेवल बढ़ाएगा level of platelets तो क्या करेगा increase करेगा और next क्या करेगा increase करने के बाद ये consume और हमें इसके लावा level of platelets बढ़ाएगा और क्या और चीज़ क्या हमें consume करनी चाहिए consumption में अगर मैं बताऊँ consume और क्या करना चाहिए green vegetables green vegetables vegetable fruits fruits and fruits में भी कह सकते है कि अगर हम मैं बात करूँ kiwi ले सकते हो आप kiwi अगर और और भी कोई भी fruit हो अगर आपकी इच्छा जो भी आप खा सकते हैं मुखाए ठीक है इस से क्या होगा simply अगर हम vegetables और fruits से इस से क्या होगा हमारा protein का level increase करेगा क्या होगा level of protein increase होगा level of protein increase करेगा protein का level increase करेगा और protein का level increase होने से हमारी body अच्छी होगी ताजा होगी ठीक है उसके इलावा next एक मैं बात करूँ यह और क्या होगा इस से हमारा मतलगी इसमें क्या होता है कि हमारा जो vitamin C और D हमें बढ़ाना होता है इसमें vitamin c and d so इसके लिए क्या करना होकता है हमें vitamin c को बढ़ाने के लिए आप क्या का सकते हैं कि अच्छे-च्छे nuts nuts होते हैं न उसमें हमारा हो सकता है बडाम हो गया पिस ता ऐसी चीज़े अजीर हो गया इसे चीज़े आप खा सकते हैं ठीक है विटामिन और सी और डी को बढ़ाने के लिए और आयन को बढ़ाने के लिए आपको हरी सब्जिया ग्रीन लीव यह वगयर आपको बढ़ानी है इससे क्यों होगा हमारा आयन हमारी बोड़ी के अंदर बढ़ेगा ठीक है तो यह हो गया पानी होगा लस्ती होगा ज़ूब छीज होगई यह ज्यादास ज्यादा करना है अची चीज्दें जो हमारी बोरी के लिए अच्छी है और लिक्वड में है रहना ऐसे तो भाई चाय भी होगी चाय थोड़ी ना इतनी सादा होगे फो तो भी चलो ठीक है जरू पर एक अदा कप बट जादा नहीं बट जूस हो गया ये चीज़े जादा होनी चाहिए ठीक है तो ये एक था हमारे अंदर जो चीज़े हमने खानी है और ट्रीटमेंट में यही है जो भी खाना वगयरा हो गया बट इसके लावब वही बाकी ट्रीटमेंट तो वही हो सकता है कि पूरे कपड़े पहनो अना ऐसे मतलब कि हाफ सलीफ बाजू कपड़े ना पहनो अना गंदा पानी ना खड़ा रहने दो कुलर में पानी है साफ करो अगर कहीं पर ऐसा पानी रुका हुआ है उसे साफ करो तो आपको पता ही है औरोमोस पहनो औरोमोस पहना है तब ही बाहर निकलना आड़ोमोस नहीं पहना तो घर पे रहना यह आपने धारना सुने ही होगी मुझे बताने की जुरूरत है नहीं ठीक है सो यह था हमारा डेंगू का ट्रीटमेंट ठीक है उसके बाद इसके बाद मैं करूं कि मैंने आपको डेंगू में क्या बताना है कि जो यह डेंग सिम्टम्स जो मैं हम कर रहे थे उसमें मैंने कहा था कि एक सिम्टम्स हमारे लिए जाना बोजा जूरी है तो उसके बारे में अगर मैं बात करूं कि जब हमारी बोडी में डेंगी होता है हाना मैं बात करूं हमारी बोडी में अगर डेंगी है हाना तो इसमें क्या होगा कि सिम लगाने लग जाती है जो ये रैशी होते है ये क्यों होते हैं ये वजह ये चीज मेरे आपके लिए आपको जानी बहुत जूरी है तो इस चीज को अगर मैं समझाओ कि जैसे कि अगर हमारी body है ना हमारी body में जब vessels, carpillaries और इसके लावा blood vessels होती है इसमें क्या होता है कि जैसे कि for example ये मेरी एक hand है या बाजू है जो भी लगा लो ठीक है इसमें क्या है कि carpillaries भी होंगी, capillaries भी होंगी और क्या होगा blood vessels भी होंगी ठीक है, so इसमें क्या होता है कि जब rashes, पहले तो मैं बताओं कि rashes क्यों होते है rashes ये red red dango के काटने से होते है, like for example ये हमारी ये बिल्कुल skin के साथ क्या होती है, हमारी carpillaries होती है नीचे क्या होता है, हमारा arteries होती है, ये हमारी लगा लो, ये क्या है, arteries हो गई ये क्या है, हमारी, उपर capillaries हो गई, so ये क्या होता है, कि अगर हमारे mosquito आया, mosquito ने क्या किया, हमारी mosquito ने bite किया तो बाइट करने से जो defense cells होते हैं defense cells यहाँ पर आते हैं सारे के सारे और यहाँ पर क्या हो जाते हैं अगर मैं लिखना चाऊँ तो इसमें क्या लिख सकता हूँ सो दा एक तरह से कट हो गया एक तरह से कॉलेक्शन हो गई अना डिफेंस सेल की दा कॉलेक्शन हो गया कॉलेक्शन कॉलेक्शन ओफ डिफेंस सेल डिफेंस सेल इन दा in the capillaries in the capillaries so that's defense the collection of defense cell in the capillaries so that's why that's why मारी बोडी के अंदर क्या होता है rashes cause होती है मारी बोडी के अंदर rashes आ जाते है ठीक है so यह ही है हमारी बोडी को अपर डेंगी में rashes आने का कारण ठीक है so यह symptom था symptom मैं कह रहा था थोड़ा सा अच्छा symptom like symptom भाई मैं थोड़ा सा समझाने वाला है so that's why मैंने आपको last week करवाया इसके लिए अगर मैं next अगर मैं बात करूँ आपको बताने के लिए एक important चीज है आपको अगर मैं डेंगी के बारे में बताऊं कि जो यह डेंगी होता है हमारी बोड़ी के अंदर फैलता तो है मैंने कहा भी था यह हफ़ते दो हफ़ते में चला जाता है दो हफ़ते लगवग इसका time होता है यह कब होता है जब यह normal होता है यह डेंगी है डेंगी normal है simple simple तो हफ़ते में दो वीक्स में दो वीक्स में क्या हो जाता है यह finish हो जाता है बट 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 अगर इसका लेवल इंक्रीज हो जाए यह progressive लेवल में चला जाए यह क्या कर सकता है हमारी बोड़ी के अंदर blood leak कर सकता है plasma leak कर सकता है जिससे क्या होगा कि हमारी बोडी में जो एक तरह से death भी cause हो सकती है simply एकर मैं last में कहूं कि हमारी बोडी में death भी cause हो सकती है किसकी वज़े से सिर्फ और सिर्फ डेंगी की वज़े से हमें शोक लग सकता है blood leak होगा plasma leak होगा इसके shock भी हो सकता है बट गी अगर आपको याद रखना है ठीक अगर अधरवाइस आप रहने रहें में भी दे सकते हैं तो सिंपली जो मैंने आपको सिंप्टम्स बनाए आपके लिए वह जाज़ा जरूरी है अना डेंगी क्यों फैलता है वजह जरूरी है ठीक है कौन सा मौस्कीटो फिलाता है और लास्ट में एक अच्छी एक मतलगी जानने वाली बात अगर मैं आपको बताओं आपको जो पता होनी चाहिए यह इसके साइंटिफिक लाइक इसके कई वो भी मिले हैं यह प्रोपर जो नेक्स जो मैं आपको बताओं कि जो यह जो डेंगी है यह इसके वन इयर में वन इयर पर इयर चार पोर हंडर्ड मिलियन पोर हंडर्ड मिलियन क्या है फोर हंडर्ड मिलियन केसिज मिलते हैं इस डेंगी के फोर हंडर्ड मिलियन केसिज क्या मिलते हैं आइडियर फोर हंडर्ड मिलियन केसिज किस से तो इस डेंगी ये सारा डाटा फिर से लिख रूँ मैं जो ये डेंगी है डेंगी डेंगी के जो फोर अंजर्ड मिलियन केसेज पर इयर पर इयर में ठीक है अगर नेक्स टेकर में बात करूँ फोर और और इसके लावा ये मतलग की पूरे प्रॉपर ऐसे नहीं है बट हाँ अब एक करफ से थिमिट लगाया गया कि इसके इतने केस मिलते हैं ठीक है नेक्स में बात करूँ कि जो एक पर व्यक्ति को चार बार इंझा है फूर टाइम सी ईिन लाइव में ूर्ध में जो ये देंगी है होता है देंगी होता है ठीक है होता है so यह simple था देंगी का बार सारी knowledge हमने देखे देंगी के बारे में देखा so इसके लावा एक चीज़ और जो आपके लिए पता होना जरूरी है जो यह एडीज है मैंने आपको बताया था जो देंगी का यह फीमेल मैस्कीटो होती है जो यह देंगी फिलात यही कारण होती है यालो फीवर आना इसके इलावा एक दो बैमारियां और यही मौस्कीटो होती है ठीक है तो यह था सारा हमारा देंगी के बारे में treatment तक अच्छे से देखा है so please अगर आपको कोई भी doubt हो कोई भी question हो so please you ask me in a comment section और ये भी बताएं कि आपको next कौन सी disease चाहिए कौन सी video चाहिए related to biology geology bought me as any subject any topic आप मुझे कभी भी comment section में बता सकते हैं मैं आपका comment का इदिजार करूँगा so तब तक के लिए my dear friends okay tata bye bye फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई topic के साथ so thank you guys okay dear friends bye bye